लेगें लोग तंत्र में बॉयकॉट होता है, बीजेपी ने बहुत बार बॉयकॉट किया है, बहुत बार वॉकाउट किया है, महीनों तक संसद नहीं चलने दिया, लोग तंत्र का हिस्सा है। और लेकिन जहां तक नहीं संसद भवन का सवाल है और विपक्ष बाइकॉट के एलान का जो सवाल है उसको बीजेपी को खारिज नहीं करना चाहिए लोग तंत्र में और संसद संसद के से जुड़े हुए खास्तों पर जो गतिविधियां होती है उसमें आपने देखा होगा क स्पीकर डिनर बलाते हैं विपक्ष के नेताओं को सप्तापक्ष के नेताओं को आपस में सुलह कराने की कोशिश की जाती है अगर विपक्ष यह कह रहा है कि राश्पति को बलाया जाना चाहिए और उस पर बॉइकॉट करने की कोशिश करें तो जो संसद देकारियमंत्री सरकार के उनको खासता और पर इनिशेटिव लेके कम से कम ये मैसेज देने के कोशिश करनी चाहिए कि उन्होंने विपक्ष की आशनकाओं को का निराकरन करने के कोशिश किये हैं लेकिन जिस तरह से खारिज किया जा रहा है और जिस तरह से बयान बाजी हो रही है सरकार की तर संसद की स्थापना बहुत पहले होची कि समिधान सभा में समिधान बना और उसके बाद संसद आज तक चलती आई है यह बिलकुल खुशी की बात है कि देश की एक नई संसद होगी कलको संसदों की संख्या भी बढ़ सकती है इसकी भी जरूरत बताई जाती रही है लगाता ल तो यह भी कोई बहुत अच्छी बात नहीं और एक आदिवासी महिला को पहली बार देश का रास्टपती बनाकर जो आपने नाम कमाया है उसको क्यों गवा देना चाहते हैं आप एक आदिवासी महिला अगर आपके आपके लोक तंत्र के मंदिर का उत्गाटन करें दुनिय प्रदान मंत्री अगर आएंगे तो हम नहीं जाएंगे अगर एक्स्ट्रीम पोजिशन ले रहा है विपक्स को यह नहीं कहना चाहिए करेंगे तो हम नहीं आएंगे लेकिन विपक्ष जो दूसरी बात कह रहा है कि राश्पती जी को बुलाया जाना चाहिए या जो संसद्य परंपराओं का कीजिए डिबेट कीजिए डिस्पोज कीजिए ठीक है तो वो तरीका है संसद्य पर